क्या आप जानते हैं कोट, जरकीन, जैकेट, सूट और ब्लेजर में क्या अंतर होता हैं क्योंकि बहुत से लोग इनके बीच कन्फूज हो जाते हैं तो चेलिए आज हम आपको बताएंगे कोट, जरकीन, जैकेट, सूट और ब्लेजर में क्या अंतर होता हैं यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाएं और ओल अपर क्लिक करें ताकि आने वाले ने वीडियोज आप रोजान देख सकेंगे। पहले जाकेट के बारे में बात करेंगे। जाकेट एक प्रकार का आउटर वेर होता है जिसे कपड़ों के ऊपर से पहना जाता है। जाकेट के लंबाई पेट तक, कमर तक या उसके थोड़ा सा नीचे तक हो सकती है। जैकेट ज्यादातर फुल स्लिवस के होते हैं, जैकेट खास कर हलके और टाइट फिटिंग के होते हैं, कुछ जैकेट फैशनेबल होते हैं, तो कुछ सुरुक्षात्मक कपड़ों के रूप में काम करते हैं, कोट और जेरकिन एक प्रकार के जैकेट सी हैं, जैकेट के बहुत सारे प्रकार जैकेट के देखने को मिलते हैं जरकिन जरकिन भी एक प्रकार का आउटर रिवेर होता है जिसे कपड़ों के उफर से पहना जाता है जरकिन एक प्रकार का शॉर्ट क्लोस फिटिंग जैकेट होता है जरकिन खास कर लेदर से बना होता है और वो ज्यादा तर बिना स्लीव का होता है हालाकि जरकिन फूल स्लीव में भी देखने को मिलते हैं जरकिन खास कर पूरुशों के लिए होते हैं सूट सूट का मतलब है कोट और पेंट यानि पूरा सेट कोट को आप जेकेट भी बोल सकते हैं यानि सूट कोट और पेंट का पूरा सेट होता है जो हमेशा एक ही कपड़ों का बना होता है सूट में हमेशा मेचिंग होता है कोट और पेंट का कलर सेम होना चाहिए सूट को लोग खास कर पार्टी, शादी, मिटिंग और अपिस में पेहनते हैं सूट अधिक तर गहरे रंके होते हैं जैसे काला नीला भूरा वगेरा कोट जो होता है वो सूट के सेट का हिस्सा होता है कोट सूट के सेट का उपर का जेकेट होता है जैसे खासकर लोग पार्टी, मिटिंग, शादी में पहनते हैं कोट ज्यादा तर फार्मल होता है जिसे हमेशा मेचिंग पेंट पर पहना जाता है यानि कोट का और पेंट का एक ही रंग होना चाहिए कोट को जीन्स पेंट पर नहीं पहना जाता है कोट हमेशा गेहरे रंग का होता है जैसे काला निला भूरा वगेरा Blajer, Blajer भी एक प्रकार का jacket होता है, जो काफी हद तक coat के जैसा ही दिकाई देता है, Blajer किसी भी suit का हिस्सान नहीं होता है। इसे हम अलग से खरिच सकते हैं, Blajer को हम formal और informal दोनों प्रकार के paint पर पहन सकते हैं। ब्लेजर गेहरे और हलके दोनों रंगों में होते हैं, यने फार्मल और इन फार्मल दोनों तरह से पहना जा सकता है। ब्लेजर को लोग शादी, पार्टी और अन्य फंक्शन्स में पहेंदे हैं। ब्लेजर को हम जीन्स पेंट और फार्मल पेंट दोनों पर भी पहेंद सकते हैं। ब्लेजर कई सारे स्कूल और कॉलेजस में युनिफर्म का एक हिस्सा होता है। आपको अच्छे से पता चलाओगा कोट, जरकीन, जैकेट, सूट और ब्लेजर में क्या अंतर होता है। तो चेले मिलते हैं नए विड़े में तब तक के लिए जैहिन।